Hello everyone, welcome to IFAS। तो दोस्तों क्या हालचाल। तो दोस्तों मैं आपके लिए आज बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट लेकर आया हूँ। अगर आप लोगों ने CSIR NET JUNE 2023 का अगर आप लोगों ने एग्जाम दिया होगा तो आपको ये क्वेश्चन जरूर देखने मिला होगा, ठीक है। तो हमें अगर नॉर्मल सिस्टम दिया जाता है तो उसमें तो हम आर और एस कॉन्फ़िगरेशन निकाल लेते, लेकिन अगर हमें पूछा जाता है आर और S configuration in bicyclic system, तब हम थोड़ा सा वहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो कैसे Bicyclic सिस्टम में आर और एस कॉन्फ़िगरेशन निकालना है, आज के जो कंसेप्ट का वीडियो है उसमें हम वही देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं यहाँ पर, ये देखो CSIR NET JUNE 2023 में आपको ये क्वेश्चंस पूछा गया था। और भी आपको बहुत ऐसे क्वेश्चंस है, जैसे CSIR NET JUNE 2011 में आपको क्वेश्चंस पूछा गया, जहाँ पर दो कंपाउंड के बीच में आपको रिलेशन फाइंड आउट करना था। तो यहाँ पर भी हम आर और एस कॉन्फ़िगरेशन से हम ये क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले। तो आइए जानते हैं कि यहाँ पर हम कैसे फाइंड आउट करें। तो देखो आपको Bicyclic Compound दिया जाता है कुछ इस तरह से, इसे कहते हैं हम Bicyclic Compound. यहाँ पर जो आपको कार्बन नजर आ रहे हैं ना, अगर इन कार्बन में से अगर किसी के ऊपर भी कायरल सेंटर है, ये देखो ये आपके ब्लू सर्कल जो नजर आ रहे हैं, इसके ऊपर अगर कोई भी कार्बन के ऊपर अगर कायरल सेंटर आ जाता है, तब हमारा नॉर्मल कंसेप्ट, जो भी आप नॉर्मल कंसेप्ट यूज करते हैं, अगर फोर्थ प्रायोरिटी अगर हॉरिजॉन्टल प्लेन पे है तो कॉन्फ़िगरेशन चेंज होगा, अगर बिलो दी प्लेन है तो कॉन्फ़िगरेशन एज इट इज होगा, अगर इन प्लेन आता है तो आपको क्या कराना है, इवन चेंज। चलो देख लेते हैं यहाँ पर, अगर आपको समझ में नहीं आया तो यहाँ पर देख लेते। देखो ये आपका Bicyclic सिस्टम, जैसे यहाँ पर मैंने हाइड्रोजन को लिख लिया अबव दी प्लेन, यहां पर मैंने लिख लिया ब्रोमीन। अब मुझे ये कायरल सेंटर का क्या करना है, कॉन्फ़िगरेशंस निकालना है। तो कैसे निकालूंगा मैं यहाँ पर, देखो according to CIP rule, CIP rule क्या कहता है कि high atomic number high will be the priority. तो यहाँ पर जो कायरल सेंटर है, यहाँ पर चार डिफरेंट कनेक्टिविटी नजर आ रही, कायरल सेंटर है, ब्रोमीन को आ जाएंगी फर्स्ट प्रायोरिटी, ठीक है। यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन, इसे आ जाएंगी सेकंड प्रायोरिटी, इसे आ जाएंगी थर्ड, और हाइड्रोजन को आ जाएंगी फोर्थ प्रायोरिटी, ठीक है। तो आपको क्या कराना है, रोटेशंस कराना है, वन, वन से लेके टू, टू से लेके थ्री, क्लॉकवाइज रोटेशन, तो R configuration, but fourth priority on horizontal plane, तो कॉन्फ़िगरेशंस क्या होगा, चेंज हो जाएंगे, R changes to S configurations आ, ठीक है। सेम ऐसे ही अगर मैं हाइड्रोजन्स को बिलो दी प्लेन रखता हूं, देखो ये रहा, ये रहा, देखो जरा ध्यान से, अब के बाद क्या कर रहा हूं मैं, यहाँ पर हाइड्रोजन बिलो दी प्लेन रख रहा हूं और ब्रोमीन को रख रहा हूं मैं अबव दी प्लेन, ठीक है। तो फिर से आपकी जो प्रायोरिटी हम जो असाइन करेंगे प्रायोरिटी तो सेम आ जाएगी। ब्रोमीन को फर्स्ट प्रायोरिटी, यहाँ पर कार्बन की कनेक्टिविटी टर्शरी है, सेकेंडरी, यहाँ पर थर्ड प्रायोरिटी और हाइड्रोजन का लो एटॉमिक नंबर, तो इसे आ जाएंगे आपकी फोर्थ प्रायोरिटी, ठीक है। फिर से कराओ यहाँ पर रोटेशन, वन, वन से लेके टू, टू से लेके three, clockwise rotation, so configuration आ जाएगा आर। अब fourth priority below the plane है तो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन चेंज कराने की भी आपको जरूरत है। अब थर्ड पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है sir? Fourth priority in plane आ सकता है। थर्ड पॉसिबिलिटी को भी देख लेते हैं। देखो ये आपका Bicyclic Compound, ठीक है, यह आपका क्या है, Bicyclic Compound. अब यहां पर मैं क्या लिख लेता हूं, क्लोरीन, यहां पर क्लोरीन लिख ले रहा हूं, यहां पर मैं ब्रोमीन लिख देता हूं, ठीक है। ये कायरल सेंटर है आपका। क्या यहां पर हम प्रायोरिटी असाइन कर सकते हैं? बिल्कुल, कायरल सेंटर है तो बिल्कुल का असाइन कर सकते हैं। अब क्लोरीन और ब्रोमीन में हमें पता है कि सर ब्रोमीन का एटॉमिक नंबर ज्यादा होता है तो ब्रोमीन को आ जाएंगे सर यहाँ पर फर्स्ट प्रायोरिटी, क्लोरीन को सेकंड, यहाँ पर टर्शरी कार्बन है इसे थर्ड, और यहाँ पर फोर्थ प्रायोरिटी अब आ चुकी है इन प्लेन में। फोर्थ प्रायोरिटी कहाँ पर है? इन प्लेन में। अब याद रखो जब फोर्थ प्रायोरिटी इन प्लेन में आती है तो आपको क्या करना है, ये जो यूनिट आपको नजर आ रहा है इसे क्या कर लो, बाहर लिख दो। तो ये देखो ये यूनिट आपका कुछ इस तरह से दिखाई देगा। ये देखो यहाँ पर आपका फोर है, यहाँ पर आपका थ्री है, यहाँ पर लगा हुआ है आपका टू और यहाँ पर है आपका वन। ये देखो सिर्फ ये जो छोटा सा यूनिट है इसे क्या कर दिया मैंने, यहाँ पर बाहर लिख दिया। अब आपको क्या कराना है भाई, फोर्थ को आप बिलो दी प्लेन लेकर जा सकते हो या फिर अबव दी प्लेन लेकर जा सकते हो, लेकिन आपको कैसा इंटरचेंज करना है, इवन इंटरचेंज, ठीक है। और हमें पता है कि सर जब हम इवन इंटरचेंज करते हैं कोई भी मॉलिक्यूल्स का अगर हम दो बार चेंज करते हैं तो हमारा जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आइडेंटिकल होता है, ठीक है। तो हम इसे क्या करेंगे, यहाँ पर जो फोर्थ प्रायोरिटी है आप अबव दी प्लेन लेकर जाओ या फिर बिलो दी प्लेन, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इवन इंटरचेंज, तो यहाँ पर लिखो फर्स्ट इंटरचेंज। पहले क्या करेंगे हम, फर्स्ट इंटरचेंज, फर्स्ट इंटरचेंज। तो फर्स्ट इंटरचेंज करने के बाद में आपको क्या देखने मिला, यहाँ पर फोर और टू के बीच में करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका टू, देखो ये थ्री अपनी जगह पर एज इट इज, ये थ्री अपनी जगह पर क्या है अभी एज इट इज। अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर लिख देता हूँ भाई, यहाँ पर अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा है कोई बात नहीं, यहाँ पर मैं थोड़ा सा ऊपर लिख देता हूँ, ठीक है। ये देखो अब आपको दिखाई देगा, दिखाई दे रहा है, हाँ। अब यहाँ पर ये टू और यहाँ पर थ्री, ठीक है। अब टू फोर कहाँ पर चले गया, टू की जगह पर, तो फोर्थ आ गया आपका अबव दी प्लेन, ये देखो, और ये वन बिलो दी प्लेन था तो ये अपनी जगह पर एज इट इज।
ठीक है, ये पहला इंटरचेंज किया, पहला इंटरचेंज ऑड इंटरचेंज करेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन कैसा आएगा, अपोजिट। हमें कैसा कराना है, इवन इंटरचेंज, तो हमें एक और इंटरचेंज कराना पड़ेगा। तो किसी के भी बीच में आप करा सकते हो। तो देखो ये रहा आपका सेकंड इंटरचेंज, सेकंड इंटरचेंज। तो देखो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, वन और फोर को कर देते हैं। यहाँ पर आपका वन आ जाएगा अबव द प्लेन और फोर आ जाएगा आपका बिलो द प्लेन, ठीक है। और ये रहा आपका टू और ये रहा भी आपका थ्री। अब यहाँ पर कराओ, ये वाला जो आपका कंपाउंड है और ये वाला जो कंपाउंड है, यहाँ पर जो कॉन्फ़िगरेशन है बिल्कुल आपको सेम मिलेगा, ठीक है, आइडेंटिकल कंपाउंड है। अब यहाँ पर हम कॉन्फ़िगरेशन करा सकते हैं, वन वन से लेके टू, टू से लेके three, anti clockwise rotation, configuration आ जाएगा एस, ठीक है। तो हमने तीन पॉसिबिलिटी देखी भाई यहाँ पर, या तो आपकी fourth priority above the plane हो सकती है तो कॉन्फ़िगरेशंस को चेंज कराएंगे, fourth priority on above the plane तो कॉन्फ़िगरेशंस क्या होगा, चेंज। फोर्थ प्रायोरिटी अगर बिलो द प्लेन है, जो भी कॉन्फ़िगरेशन आ रहा है एज इट इज लिख दो। अगर फोर्थ प्रायोरिटी आपकी इन प्लेन आती है, देखो इन प्लेन, तो जो भी यूनिट है उसे क्या कर लो, बाहर लिख दो, उस पर इवन इंटरचेंज कराओ। फोर्थ प्रायोरिटी का आपको कहां पर लेकर जाना है, बिलो द प्लेन या फिर अबव द प्लेन, ठीक है। आपको जहां पर चाहे आप लेकर जा सकते हो, लेकिन फोर्थ प्रायोरिटी हमने यहाँ पर अबव द प्लेन लेकर गया, ठीक है। ये पहला इंटरचेंज, इसे और एक इंटरचेंज कराने की जरूरत, तभी हमें आइडेंटिकल कंपाउंड मिलेगा। तो देखो ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पर जो कॉन्फ़िगरेशंस मिलेगा बिल्कुल सेम, यहाँ पर एस कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। ऐसे आपको अलग-अलग सेंटर पे दिया जा सकता है, इस पे आपको सेम आ जाएगा, इस पे, इस पे, इस पे, इस पे, इस पे, इस पे। जो आपको ब्लू कार्बन है सेम कंसेप्ट को क्या करना है, आपको अप्लाई करना है, ठीक है। अब बात आती है, अब देखो भाई ये तो आपको पता चल गया, ठीक है। अब आपको क्या करना है यहाँ पर जरा देखना ध्यान से, ये देखो अब आपको अगर जंक्शंस के ऊपर अगर आपको स्टेरियोकेमिस्ट्री पूछी जाती है, ये आपका ये Bicyclic Compound, ये रही Bicyclic Compound, और ये रहा भाई जंक्शन, ये जंक्शंस, अगर इसके ऊपर अगर आपको स्टेरियोकेमिस्ट्री पूछी जाती है, ये देखो ये जो जंक्शंस आपको नजर आ रहा है ना, ये वाला, ये वाला, ठीक है, अगर इसके ऊपर अगर आपको स्टेरियोकेमिस्ट्री पूछी जाती है तो यहाँ पर हम आर और एस कॉन्फ़िगरेशन कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर ये जो है तो ये तो अबव द प्लेन हो सकता है, ठीक है, या फिर दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि सर यहाँ पर जो कंपाउंड है ये बिलो द प्लेन हो सकता है।
यहाँ पर जो जंक्शंस आपको नजर आ रहा है ये कैसा होगा भाई, बिलो दी प्लेन होगा। ये कैसा होगा अभी आपका, बिलो दी प्लेन होगा। ठीक है, यहाँ पर जो भी ग्रुप है सबसे पहले क्या करो, उसे असाइन करो। ठीक है, जो भी यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन, जैसे मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि यहाँ पर आपको क्या गिवन है, कार्बोनिल, कार्बोनिल गिवन है। ठीक है, और यहाँ पर ये क्या है, मिथिल है। तो अब मैं यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशंस निकालना चाहूंगा, तो सबसे पहले प्रायोरिटी असाइन करो। कार्बोनिल को आ जाएंगी फर्स्ट, यहाँ पर टर्शरी कार्बन है सर, इसे सेकंड आ जाएंगी, इसे थर्ड, और यहाँ पर जो मिथिल है इसे आ जाएंगी आपकी फोर्थ प्रायोरिटी। ठीक है, तो यहाँ पर याद रखना, अगर fourth priority above the plane आ रही है, कॉन्फ़िगरेशंस क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। अभी हमने देखा कि फोर्थ प्रायोरिटी अगर अबव दी प्लेन है तो हम क्या करेंगे, कॉन्फ़िगरेशंस को चेंज करेंगे। तो यहाँ पर one two three, R R changes to S. ठीक है, आर चेंजेस टू क्या हो जाएगा आपका, एस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैं फिर से कार्बोनिल लगा देता हूं, अब फिर से प्रायोरिटी दो। अब यहाँ पर आ जाएगा वन, यहाँ पर टू, यहाँ पे थ्री और यहाँ पर आ जाएगा फोर। अब यहाँ पर वन टू थ्री तो कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगा आपका आर। अब यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन चेंज कराएंगे नहीं, क्योंकि फोर्थ प्रायोरिटी कहाँ पर है, बिलो दी प्लेन है, तो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन चेंज नहीं होगा। अब देखो भाई यहाँ पर अब कहानी में ट्विस्ट जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट को आप इंपॉर्टेंट करके आप लिख सकते हो। ठीक है, अब देखो भाई थर्ड आपकी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, ध्यान से देखना भाई यहाँ पर जरा, ये देखो, ये देखो, हाँ। अब यहां पर मैं क्या लिख रहा हूं भाई, कुछ ऐसा ग्रुप लिख रहा हूं कि इसके ऊपर क्या लगा हुआ है भाई आपका ब्रोमीन, क्या लगा हुआ है, ब्रोमीन। तो यहां पर एक कायरल सेंटर है, इसका हम आर और एस कॉन्फ़िगरेशन निकालना है। तो according to CIP rule, CIP rule क्या कहता है, high atomic number high will be the priority, तो ब्रोमीन को आ जाएंगी फर्स्ट प्रायोरिटी, इसे दे दो। ठीक है, सेकंड प्रायोरिटी इसे जाएंगी सर, थर्ड प्रायोरिटी इसे जाने वाली है, और फोर्थ प्रायोरिटी इसे। तो फोर्थ प्रायोरिटी कहां पर आ गई, फोर्थ प्रायोरिटी इन प्लेन आ चुकी है। फोर्थ प्रायोरिटी इन प्लेन आई है, तो क्या करो भाई, ये यूनिट को बाहर लिख दो, ये यूनिट को बाहर लिख दो। देखो देखो देखो, यहां पर ये यूनिट को हमने बाहर लिख दिया कुछ, ये वाला पार्ट। ठीक है, यहां पर आपकी थ्री है, यहां पर आपको टू मिला है, यहां पर आपका फोर्थ प्रायोरिटी मिली है, और ये आपकी क्या है, वन प्रायोरिटी जो अबव दी प्लेन है।
जो लास्ट वाला जो हमने यहाँ पर कंसेप्ट देखा इसमें इसमें आपको एक अबाउ दी प्लेन था, एक बिलो दी प्लेन था। तो जो फोर्थ प्रायोरिटी थी इसके पास दो चॉइस है, ये बिलो दी प्लेन भी जा सकता है, ये अबाउ दी प्लेन भी। लेकिन इस वाले केस में क्या है, इस वाले केस में अब फोर्थ प्रायोरिटी के पास सिर्फ एक ही चॉइस है, इसे अबाउ दी प्लेन ही जाना पड़ेगा, क्योंकि बाकी वाले तो इन प्लेन है ना, वहां पर तो जा ही नहीं सकता। तो फोर्थ प्रायोरिटी को अब यहाँ पर कहाँ पर लेकर जाना है आपको, अबाउ दी प्लेन। तो फोर्थ प्रायोरिटी को कहाँ पर लेकर जाओगे, अबाउ दी प्लेन। लेकिन कैसे है, इवन इंटरचेंज कराना है। फर्स्ट इंटरचेंज, फर्स्ट इंटरचेंज करो भाई, यहाँ पर फर्स्ट इंटरचेंज करेंगे तो फोर्थ और वन में आपको करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये आ गया आपका फोर्थ प्रायोरिटी, ठीक है। यहाँ पर वन आ चुकी है, ये आपकी टू एज इट इज और थ्री एज इट इज, ठीक है। अब आपको एक और इंटरचेंज करना पड़ेगा, किसी भी एक में आप इंटरचेंज कर सकते हो। वन और थ्री में कर देता हूँ भाई मैं, तो यहाँ पर वन और थ्री में अगर मैं करता हूँ तो थ्री यहाँ पर आ जाएगा, वन यहाँ पर आ जाएगा और ये टू और यहाँ पर है, ये रहा आपका फोर्थ प्रायोरिटी। अब निकालो कॉन्फ़िगरेशंस, वन, वन से लेके टू, टू से लेके three R, but fourth priority on horizontal plane, तो कॉन्फ़िगरेशंस क्या आ जाएगा आपका, आर चेंजेस टू एस। तो याद रखना, अगर जंक्शन है, जंक्शन के ऊपर कोई कायरल सेंटर है और फोर्थ प्रायोरिटी इन प्लेन आ रही है, तो आपको ये छोटे यूनिट को यहाँ पर बाहर लिख दो, इसमें इवन इंटरचेंज कराओ, फोर्थ को आपको लेकर आना है, जो भी आपका अबव दी प्लेन है या बिलो दी प्लेन उसके ऊपर, ठीक है। जो भी कॉन्फ़िगरेशन आ रहा है उसे लिख दो। इवन इंटरचेंज कराना है, मतलब दो दो बार आप करा सकते हो, चार बार, छह बार, लेकिन इवन इंटरचेंज होना चाहिए, तभी आपको जो कॉन्फ़िगरेशन है सेम मिलेगा। अगर सिर्फ आप एक ही बार इंटरचेंज करा रहे हो, कॉन्फ़िगरेशन आपको अपोजिट मिलेगा। चलो अब क्या करते हैं, क्वेश्चंस को समझते हैं, ठीक है। जो आपको पीवाईक्यू में पूछा गया उसे देख लेते हैं भाई। ये देखो, ये आपका क्या है क्वेश्चन। यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले असाइन करेंगे भाई, जो भी प्रायोरिटी असाइन करो। फर्स्ट प्रायोरिटी किसे जाएंगी भाई, इसे जाएंगी सर, कार्बोनिल है। सेकंड प्रायोरिटी इसे अल्डिहाइड को, थर्ड इसे, फोर्थ यहाँ पर। ये प्रायोरिटी तो हम सीआईपी रूल से अकॉर्डिंगली यहाँ पर हम इजीली यहाँ पर क्या कर सकते हैं, दे सकते हैं। अब फोर्थ प्रायोरिटी देखो भाई कहाँ पर है, फोर्थ प्रायोरिटी फिर से प्लेन में आ चुकी है या नहीं आ चुकी, फोर्थ प्रायोरिटी प्लेन में आ चुकी है। यहाँ पर अब हम कैसे निकालेंगे, ये देखो कैसे निकालेंगे भाई यहाँ पर, तो यहाँ पर वन है सर, यहाँ पर है आपकी फोर, यहाँ पर आ चुका है आपकी थ्री और यहाँ पर है टू प्रायोरिटी। मैंने बताया था यहाँ पर अब आपको क्या करना है, फोर्थ प्रायोरिटी को अबव दी प्लेन लेकर आना है। फोर्थ प्रायोरिटी को अबव दी प्लेन लेकर आओ, फिर इवन इंटरचेंज कराओ। देखो इवन इंटरचेंज, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, इवन इंटरचेंज।
इवन इंटरचेंज जैसे मैं कराता हूँ तो यहाँ पर फोर को टू की जगह पर, तो फोर आपका यहाँ पर आ जाएगा, टू आ जाएगा यहाँ पर, या आपका वन और ये रहा थ्री। ये पहला इंटरचेंज। अब टू और थ्री में कराऊंगा, या आपका फोर, यहाँ पर आ चुका है आपका थ्री, यहाँ पर टू और यहाँ पर वन। ठीक है, अब यहाँ पर कराओ कॉन्फ़िगरेशन वन, वन से लेके टू, टू से लेके थ्री। रोटेशंस देखो, रोटेशन कैसा हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज, तो एस और fourth priority on horizontal plane, S change R. यहाँ पर जो कॉन्फ़िगरेशन मिला है, यहाँ पर नाइन नंबर का जो कायरल सेंटर है उसका जो कॉन्फ़िगरेशन आ चुका है वो आ चुका है आर। आर वाले ये रहे, तो आपके थर्ड और फोर्थ ऑप्शन ऐसे ही आपने एलिमिनेट कर दिया। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट कायरल सेंटर। तो नेक्स्ट कायरल सेंटर में अगर देखते हैं तो ऑक्सीजन को आ जाएगी फर्स्ट प्रायोरिटी, ठीक है, इसे आ जाएंगी आपकी सेकंड, इसे थर्ड और इसे फोर्थ। फिर से फोर्थ प्रायोरिटी देखो इन प्लेन आ चुकी है, इन प्लेन आ चुकी है। तो यहाँ पर अब आपको फिर से क्या करना है, इवन नंबर ऑफ इंटरचेंज ये कराओ। ये देखो ये आपका ऑक्सीजन है, ठीक है, ये रहा, यहाँ पर आपकी ऑक्सीजन फर्स्ट, यहाँ पर आपका सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ। फोर्थ को फिर से कहाँ पर लेकर आएंगे हम, अबव द प्लेन लेकर आएंगे, क्योंकि भाई यहाँ पर अबव द प्लेन है। फोर्थ को अबव द प्लेन लेकर आना है, तो यहाँ पर टू और थ्री अपनी जगह पर एज इट इज होंगे, टू और थ्री अपनी जगह पर एज इट इज। यहाँ पर अब आ चुका है आपका फोर्थ प्रायोरिटी और ये रही वन। लेकिन यहाँ पर हमने सिर्फ एक ही इंटरचेंज कराया, अब हमें और एक बार कराना है तभी हमें आइडेंटिकल मिलेगा। तो देखना यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, वन और टू में कर देंगे, वन और टू में, वन यहाँ पर चले जाएगा, टू यहाँ पर, थ्री यहाँ पर, और ये रहा आपका फोर्थ प्रायोरिटी, फोर्थ प्रायोरिटी। ठीक है, वन और टू में हमने क्या करा दिया, इंटरचेंज। अब यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशंस कराओ, वन टू थ्री क्लॉकवाइज रोटेशंस, लेकिन फोर्थ प्रायोरिटी आपकी हॉरिजॉन्टल प्लेन, तो कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा R changes to S, R changes to S. तो कॉन्फ़िगरेशन देखो यहाँ पर नाइन आर और टेन एस, क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई होप आपको क्लियर हो चुका होगा। तो ऐसे ही आप बाकी वाले जो क्वेश्चन है उसमें आप अपना कंसेप्ट अप्लाई कर सकते हो। देखो यहाँ पर, यहाँ पर जो कायरल सेंटर है सेम ऐसे ही आप यहाँ पर क्या करो, असाइन करो प्रायोरिटी। अगर fourth priority above the plane है तो कॉन्फ़िगरेशन चेंज, अगर fourth priority below the plane है तो एज इट इज, अगर फोर्थ प्रायोरिटी इन प्लेन आ जाती है तो इवन इंटरचेंज कराओ और आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर सेम कॉन्फ़िगरेशन आ जाते तो आइडेंटिकल, अगर ऑपोजिट आते तो एनेंशियोमर, कुछ सेम कुछ डिफरेंट आते तो डायास्टीरियोमर, और रीजियो आइसोमर तो ये है ही नहीं। ठीक है, तो इन तीनों में से ही आपका आंसर होगा।
चलो, और ये एक आपके लिए क्या है, होमवर्क है, ठीक है। तो ये होमवर्क है, तो आप इसके जो कॉन्फ़िगरेशन है मुझे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हो, ताकि आप लोगों की भी प्रैक्टिस हो जाए और मुझे पता चले कि भाई यहाँ पर जो हमारा वीडियोस है ये आपको समझ में आया नहीं आया, ठीक है। तो ट्राई करना है और कमेंट बॉक्स में इसके आंसर बताना है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों का आज का जो वीडियो है बहुत ही अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में, ठीक है। तो ऐसे ही हमारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आते रहेंगे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो भी हमारे IFAS chemistry उसके साथ में जुड़ना है। Thank you so much for watching and happy learning. Take care. See.